अलो कसान भाई हो कैसे हो आप सभी का अमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है हम माल्टिक्रोफ ट्रेशर की सेटिंगे बारे में चोड़ी बड़ी जान कर देते हैं तो आज हम छोटा वाला जाली बढ़ने का कारण बताते हैं और क्यों बरता हो इसमें क्या क्या समस्यार आज क्यार बारे में जान कर देते हैं तो चलो वीडियो करता है श्टार्ट करने से पहले अगर आप आप मारे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और अभी मसीन चल रही है तो मैं चोटा सा वीडियो ख्लिप आपको दिखा देता हूं बाद में पुरिकपुरी सेटिंग के बारे में जान के रही देता हूं को हुरिकपुरी सेटिंग के बाद में पुरिकपुरी एका है बाले के रही देता है だ pleasant झाल तुरिकपुरी सेटिंग चीपुरीー कि झाल तर इड़ीनों कि प्री मैंड़ी कि अब गा लिया स्सक्राइश तो तो अगर कोई पीच्छ तो मैं फिर दुबबार बता दूंगा लेकिन ऑज लगब्र मैं सारेером करेंग बता देता हूं थोटा वाला जाली बंडे का सबसे फश्ट करण अपना जाली सान्धे एक दम सीध होने चाहिए जैसे आगे की और हम धलान ज्याद रखेगे तो माल ज्याद आगे की और आजाएगा बिना चने और पंका बिना उठाये सिध है आगे की और आ जाएगा ठीकै पस्ट यह बात ह करेंगे अगर आधे हुआ जाली पर आधी जीरी पर आएगी तब आधा मारते रहें तो जाली पर आएगी नहीं ठीक है और जीरा भी क्लियर आएगा और परेंगी नहीं दो बात हो गई दिसरी बात भोड़िवाल जाले गि-सामने की सायड जाला अठी जाहिए होना से एक हैंछी तक यलान होनी है सायड जाहिए इस से 나서 आट की मिल्स की और applying अभाएगी और तो पड़न करने समावाला झालई खाली चलेगा हो और rig आपको फरक ना है पने io using co Freem Mul love निमरका युक्ट कांएगा और जाली खाली चले समय और इसके भाहिए फिशता सब्सक्रेकर है और इससे भी आपका जाली छोटा वाला बढ़ रहा तो यह को रहा है आप छाने की चाल की लंबाई बढ़ा दो अभी जितनी है उससे आदाइस लंबी कर दो तब आपका छोटा वाला जाली खाली चलेगा ठीक है